जैसे ही कोई यहाँ पर क्लिक करेगा तो वो हमारी क्विज़ में चला जाएगा। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ, टेक द क्विज नाउ. तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आ गया जो मैंने रखा हुआ है, what is your age group. इसमें कोई भी स्टेप रख सकते हैं आप, ये आप पर है। देन जैसे ही वो किसी भी स्टेप पर क्लिक करेगा देन वो आगे फर्दर रीडायरेक्ट हो जाएगा। देन यहाँ पर मैंने एक clear cut call to action दिया, how much weight do you want to shed. यहाँ पर मैंने इमेज लगाई हुई है बिफोर एंड आफ्टर की। देन मैंने एक और क्वेश्चन रखा हुआ है, देन यहाँ पर एक और क्वेश्चन रखा हुआ है और वहाँ पर भी इमेजेस लगाई हुई है। तो ये एक बहुत इफेक्टिव वे है यूजर को एंगेज करने का। फाइनल रिजल्ट पेज आ चुका है, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है। देन नीचे मैंने एक clear cut call to action दिया हुआ है, वॉच द प्रेजेंटेशन now. जैसे ही कोई यहाँ पर क्लिक करेगा तो वो रीडायरेक्ट हो जाएगा हमारे एफिलिएट सेल्स पेज पर। अगर आपके माइंड में नहीं आ रहा कि आपको क्विज के लिए क्वेश्चंस कहाँ से मिलेंगे या आप कैसे एक इंटरेक्टिव सी क्विज बना सकते हैं, तो उसके लिए भी मैं आपको सोल्यूशन बताता हूँ। आपको सिंपली गूगल पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है। आप इससे इजीली कीटो वाली ऑडियंस को एंगेज कर सकते हैं। तो ये one of the best option है। जरूरी नहीं आपकी वेट लॉस नीश है तभी ये वर्क करेगी। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, खासकर बिगिनर्स के लिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक हाई कन्वर्टिंग क्विज लैंडर बना सकते हैं जो कि बड़े-बड़े एफिलिएट मार्केटर बनाते हैं अपने एफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए। जो एक बहुत ही इफेक्टिव वे है अपने एफिलिएट प्रोडक्ट को किसी भी पोटेंशियल ट्रैफिक में इफेक्टिव वे से प्रमोट करने का। इससे डेफिनेटली आपकी सेल्स जरूर जनरेट होगी, बिकॉज क्विज लैंडर में क्या होता है कि आप जो आपका कस्टमर होता है उसको एंगेज करके रखते हैं, उसको फर्दर स्टेप्स में डिवाइड कर कर अपने एफिलिएट सेल्स पेज पर रीडायरेक्ट करते हैं, जिससे उसके कन्वर्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और ये जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ ये एकदम फ्री है, आपको एक भी रुपया खर्चने की ज़रूरत नहीं है। और आप इसको अपने सोशल मीडिया लाइक Instagram हो गया, अगर आप फेसबुक पर मार्केटिंग करते हैं तो उसके लिए भी बेस्ट है। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना गाइज। तो गाइज वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पर कर दीजिए ताकि आप कोई वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिस ना कर दे। मैंने बहुत से कोर्सेज डाले हुए हैं affiliate marketing से रिलेटेड, और अभी मैंने रिसेंटली एक सीरीज स्टार्ट की है कि कैसे आप Pinterest के थ्रू हंड्रेड डॉलर डे अचीव कर सकते हैं एकदम शुरुआत से, एकदम स्क्रैच से कोर्स बनाया है। तो आप ये भी जरूर देखना, इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले क्विज़ दिखाता हूँ जो मैंने बनाई हुई है। तो आप ये देखिए, ये क्विज़ है ये मैंने बनाई हुई है। इसकी बेस्ट बात ये है, आप चाहे तो इसको ऐसे इंडिविजुअल भी रख सकते हैं। अगर आपके पास कोई लैंडिंग पेज या वेबसाइट है तो आप इसको उसमें भी इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। ये इस वेबसाइट की बेस्ट बात है। जैसे देखिए ये मेरी क्विज़ लैंडर का फर्स्ट पेज है।
और यहाँ पर मैंने सी टी ए दिया हुआ है। सी टी ए का मतलब कॉल टू एक्शन। जैसे ही कोई यहाँ पर क्लिक करेगा तो वो हमारी क्विज में चला जाएगा। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ, टेक द क्विज नाउ. तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आ गया जो मैंने रखा हुआ है, what is your age group. इसमें कोई भी स्टेप रख सकते हैं आप, ये आप पर है। देन जैसे ही वो किसी भी स्टेप पर क्लिक करेगा देन वो आगे फर्दर रीडायरेक्ट हो जाएगा। जैसे देखिए मैंने मैंने पाँच से छः क्वेश्चन रखे हुए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं जितनी आपकी नीड हो। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सिक्स क्वेश्चन दिखा रहा है, अब ये हम दूसरे क्वेश्चन पर है। मैंने इमेजेस लगाई हुई, आप चाहे तो गिफ इमेजेस भी लगा सकते हैं। गिफ इमेजेस मतलब जो एनिमेट करती है इमेजेस, उससे भी आपकी जो क्विज है वो और भी ज़्यादा इंटरेक्टिव बनेगी। देन मैं सिंपली यस पर करता हूँ। देन यहाँ पर मैंने एक clear cut call to action दिया, how much weight do you want to shed. यहाँ पर मैंने इमेज लगाई हुई है बिफोर एंड आफ्टर की, तो सिंपली इसमें से भी किसी पर भी करता हूँ। देन मैंने एक और क्वेश्चन रखा हुआ है जहाँ पर भी ऑप्शंस रखी हुई है तीन चार। देन यहाँ पर एक और क्वेश्चन रखा हुआ है और वहाँ पर भी इमेजेस लगाई हुई है। तो ये एक बहुत इफेक्टिव वे है यूज़र को एंगेज करने का। जैसे वो यहाँ पर क्लिक करे तो वो हमारे लास्ट क्वेश्चन पर रीडायरेक्ट हो जाएगा। जैसे ही मैं इसको किसी पर भी क्लिक करता हूँ तो वो हमारे कंग्रेचुलेशन पेज पर आ जाएगा। ये देखिए, ये कंग्रेचुलेशन पेज है। ये इसकी बेस्ट बात है, ये आपको अलग अलग पेजेस पर रीडायरेक्ट नहीं करता, आपको एक सिंगल पेज पर ही रखता है, जिससे होता क्या है कि यूज़र ज़्यादा से ज़्यादा एंगेज होता है। जैसे देखिए, ये हमारा फाइनल रिजल्ट पेज आ चुका है, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है। देन नीचे मैंने एक clear cut call to action दिया हुआ है, वॉच द प्रेजेंटेशन now. जैसे ही कोई यहाँ पर क्लिक करेगा तो वो रीडायरेक्ट हो जाएगा हमारे एफिलिएट सेल्स पेज पर। जैसे ये देखिए, ये फ्लैट वैली टॉनिक है, मैं इसको प्रमोट कर रहा हूँ। तो गाइज ये एक बहुत इफेक्टिव वे है अगर आप थोड़े टाइम में ज़्यादा रिजल्ट जनरेट करना चाहते हैं। अगर आपके पास ऑडियंस बिल्ड हुई हुई है आपके सोशल मीडिया अकाउंट पर, तो ये एक one of the best method है जो बड़े बड़े एफिलिएट मार्केटर यूज़ करते हैं। अगर आपने रॉबी ब्लैंचर्ड का कोर्स लिया होगा, उसमें वो यही बताता है कि वो फेसबुक पर एड्स रन करता है इसी क्विज लैंडर की मदद से। हालांकि वो क्लिक फनल्स यूज़ करता है, वो पेड है, बट ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये एकदम फ्री है। इससे थ्रू आपको बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। तो गाइज अब मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे एक ऐसा क्विज लैंडर एकदम फ्री में बना सकते हैं, एकदम स्क्रैच से। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और आपको वेबसाइट भी बताता हूं जिससे आप बना सकते हैं। लेकिन गाइस, अगर आपको वीडियो में से कुछ भी सीखने को मिले तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है आपके लिए और ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट लाने के लिए। तो ऐसे क्विज लैंडर को बनाने के लिए आपको सिंपली एक साइट पर जाना है जिसका नाम है इंटरेक्ट डॉट कॉम। यहाँ पर देखिए जैसे आ चुका है इंटरेक्ट क्विज मेकर। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, आप वहाँ से इसको इजीली एक्सेस कर सकते हैं। इस क्विज लैंडर का नाम इंटरेक्ट है। जैसे आप देख सकते हैं बहुत से लोग इसको यूज़ करते हैं, खासकर जो बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर है। इससे आप लीड जनरेट कर सकते हैं, ईमेल्स कलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने रीडायरेक्ट किया है एफिलिएट सेल्स पेज पर, आप ऐसे भी रीडायरेक्ट कर सकते हैं। तो ये आपकी सभी प्रॉब्लम का ऑल इन वन सोल्यूशन है और ये बहुत ईजी टू मेक है, आप कोई भी इसको ईजिली बना सकता है।
तो एक बार मैं आपको इसकी प्राइसिंग चेक करा दूं कि आपको फ्री में क्या क्या मिलेगा। ये एकदम फ्री है, पहले ज़ीरो डॉलर मंथ यहाँ पर लिखा आ चुका है। इसमें आपको मिलेगा कंटेंट क्रिएशन, आप अनलिमिटेड लैंडर बना सकते हैं, मतलब कि कोई लिमिट नहीं है। आप पाँच या दस बनाइए, चाहे बीस बनाइए, चाहे पचास बनाइए, तो इसमें कोई लिमिट नहीं है, आप जितने चाहे उतने क्विज लैंडर बना सकते हैं। मैंने बहुत से क्विज लैंडर ऐसे भी देखे जिनमें लिमिट होती है कि आपके मंथली के ओनली पाँच सौ यूज़र ही आपकी क्विज पर विजिट कर पाएंगे, बट इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें अनलिमिटेड यूजर्स को आप रीडायरेक्ट कर सकते हैं अपनी क्विज लैंडर पर, इसमें से भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो लेकिन जो ईमेल कलेक्टर है वो गाइस पेड प्लान में है, फ्री में आपको ईमेल कलेक्टर नहीं मिलेगा। और साथ ही ईमेल मार्केटिंग के जो इंटीग्रेशन है, मतलब अगर आप ऑटो रिस्पॉन्डर भी करना चाहते हैं इसको, तो वो भी पेड में मिलेगा, आपको फ्री में नहीं मिलेगा। तो उसके लिए आपको इसका पेड प्लान लेना पड़ेगा। जैसे देखिए कस्टम डिज़ाइन है, अगर आपको अपना कोई लोगो लगाना है तो उसके लिए भी पेड प्लान लेना पड़ेगा। अदरवाइज अगर आपको ईमेल मार्केटिंग करनी है तो आप पेड प्लान ले लीजिए, अदरवाइज अगर आपको नहीं करनी, अगर आप बिगिनर है तो ओनली सिंपल क्विज से भी आपका काम चल जाएगा। तो अब मैं आपको एकदम स्क्रैच से बताता हूँ कि आप कैसे बना सकते हैं इसको। Make your own quiz for free पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो गाइज ऐसा लॉगिन साइन अप फॉर्म आपके सामने निकला गया। आपको सिंपली यहाँ पर अपना नाम या कंपनी का नाम भी आप भर सकते हैं। एंटर योर नेम में मैं सिंपली अपना नाम भर देता हूँ। ये मेरा ईमेल एड्रेस आ चुका है। देन मैं यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करता हूँ और एम नॉट रॉबर्ट पर क्लिक करता हूँ। देन क्रिएट माई अकाउंट. तो जैसे देखिए ऐसा करने के बाद आपका अकाउंट बन जाएगा। जैसे देखिए आपके जो ऑफिशियल मेल होगी जो आपने यहाँ पर फिल की होगी वहाँ पर एक मेल चली जाएगी। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट बन जाएगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए ये मेल आ चुकी है हमें। हमको सिंपली एक्टिवेट अकाउंट पर क्लिक करना है। देन जो हमारा अकाउंट होगा वो बन जाएगा। जैसे आप देखिए अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएटेड। तो ये कुछ टेम्पलेट्स पहले से ही खोल देगा जो टेम्पलेट्स हमको चाहिए। तो सिंपली मैंने ये वाले टेम्पलेट को एडिट किया था। यहाँ पर आपको अनलिमिटेड डिज़ाइंस मिल जाएंगे जैसे आप देखेंगे तो। तो अब अपने अकॉर्डिंग जैसे भी जो भी आपकी नीश है, जो भी आपका प्रोडक्ट है, उसके अकॉर्डिंग इसको ईजिली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसमें कोई लिमिटेशन नहीं है, आप जितने मर्जी क्वेश्चन चाहे उतने रख सकते हैं। अपनी क्विज़ को जितना मर्जी लंबा करना चाहे आप कर सकते हैं। देन देखिए यहाँ पर प्रीमेड टेम्पलेट्स भी मिल जाएंगे। जैसे कोई रिलेशनशिप नीश को प्रमोट कर रहा है तो उसके लिए भी यहाँ पर प्रीमेड टेम्पलेट्स है। आपको सिंपली इसके कॉल टू एक्शन में जो बटन होगा वहाँ पर अपना एफिलिएट लिंक ही पेस्ट करना पड़ेगा। देन यहाँ पर देखिए डिफरेंट डिफरेंट टेम्पलेट्स है जनरेट लीड्स करने के लिए, बट लीड्स हम नहीं जनरेट कर सकते बिकॉज वो पेड में है। तो सिंपली मैं ऐसे ही आपको कोई टेम्पलेट एडिट करके दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पर type set, all quiz, personal quiz, score quiz, assessment, assessment quiz. तो हमको सिंपली पर्सनैलिटी क्विज बनानी है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ।
देन ये सिर्फ मैं आपको दिखाने के लिए बना रहा हूँ ताकि आपको आइडिया मिल जाए आपको कैसे बनानी है। आप अपने प्रोडक्ट और नीश के अकॉर्डिंग इजीली यहाँ से क्विजेस क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको सिंपली इसके योगा वाली क्विज़ को ही ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे प्रीव्यू अगर मैं करता हूँ तो ये देखिए ये ऐसी क्विज़ है, ये देखिए ये इमेजेस आ गई। देन ये रिजल्ट पेज है ये इसका। आप चाहें तो रिजल्ट में फुल फ्लेज आर्टिकल भी दे सकते हैं ताकि यूज़र ज़्यादा से ज़्यादा एंगेज हो। मैं सिंपली इसको यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक करता हूँ। ये देखिए जो हमने टेम्पलेट सेलेक्ट किया था वो निकल आया है। जैसे आप देखिए ये उसका मेन पेज है, जहाँ पर जैसे मेरी क्विज़ का जो मेन पेज है वो ये वाला है। इसके थ्रू ही जो यूज़र यहाँ पर टेक द क्विज पर क्लिक करता है तो वो क्विज़ पर जाता है। जैसे देखिए ये मेन पेज है, आप इसको फुली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बैकग्राउंड कलर है, ऑप्शन है, सिलेक्शन है, प्रोग्रेस बार है और बटन है। बटन के कलर को भी आप इजीली चेंज कर सकते हैं, इमेज को भी चेंज कर सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अगर आपके माइंड में नहीं आ रहा कि आपको क्विज़ के लिए क्वेश्चंस कहाँ से मिलेंगे या आप कैसे एक इंटरेक्टिव सी क्विज़ बना सकते हैं, तो उसके लिए भी मैं आपको सोल्यूशन बताता हूँ। आपको सिंपली गूगल पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है। मान लीजिए आपकी नीश वेट लॉस है, जैसे यहाँ पर देखिए आ चुका है quiz questions for weight loss. तो सिंपली आपको इसको क्लिक करना है। देन बहुत सी वेबसाइट खुल जाएगी जिसमें फुल फ्लेज से क्विजेस बनी हुई है। आपको सिंपली इनमें से किसी पर भी क्लिक करके उस क्विजेस को एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट करना है। जैसे देखिए टॉप ट्रेंडिंग क्विज आ गया, जैसे एक क्विज है how to lose weight, then उसके नीचे है test your tips for weight loss knowledge, then how to lose weight the healthy way. तो ये सभी क्विजेस यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कीटो को प्रमोट कर कर रहे हैं उनके लिए ये है which weight loss diet is for you. आप इससे इजीली कीटो वाली ऑडियंस को एंगेज कर सकते हैं। तो ये one of the best option है। जरूरी नहीं आपकी वेट लॉस नीश है तभी ये वर्क करेगी। तो अगर आपकी मान लीजिए स्पिरिचुअलिटी नीश है, जहाँ रिलेशनशिप नीश है, जहाँ मेक मनी ऑनलाइन नीश है, तो भी आप ऐसे ही सर्च करना गूगल पर, आपकी क्वेरी से रिलेटेड बहुत सी क्विजेज निकल आएंगी। जैसे ये देखिए यहाँ पर बहुत सारी है और भी वेबसाइट्स है, आप उन पर क्लिक करेंगे तो और भी क्विजेस निकल आएंगी। जैसे देखिए रिलेटेड क्विजेस है, nutrition, weight loss, health and fitness है, सभी क्विजेस है। और इसके देखिए 78 क्वेश्चंस है। अगर आपको इतने सारे क्वेश्चंस नहीं रखने तो आप क्या कर सकते हैं, सिंपली इनमें से 5 या 10 बेस्ट क्वेश्चंस उठाइए और उसको अपनी क्विज में पेस्ट कीजिए। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ, तो सिंपली इसको ही मैं करके देखता हूँ। तो ये क्विज आ चुकी है how to lose weight, उसके नीचे इसने आंसर दिए हुए क्वेश्चन 1 आ गया इसका, simply do you want to diet. तो हमको सिंपली फर्स्ट पेज जो है इसका एकदम इंटरेक्टिव रखना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ तो देखिए मैंने मेन हेडलाइन लिखी है want to lose weight naturally. Then देखिए मैंने सबसे पहले मेन जो हमारा हेडलाइन होगी, जो भी बंदा हमारी जो मेन क्विज की लैंडिंग पेज है वहाँ पर आएगा तो वो पहले हेडलाइन ही पढ़ेगा। मैंने simply clear cut call to action लिखा, want to lose weight naturally. Then वो इमेज देखेगा, इमेज भी हमको अपनी उससे अकॉर्डिंग मिलती जुलती लगानी है। इमेज के लिए आपको पिक्साबे से इमेजेस मिल जाएंगे, स्टॉक फ्री इमेजेस, आप चाहे तो गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पर रिप्लेस इमेज, इसको डिलीट कर देना, यस। यहाँ पर अपलोड में जाकर इमेज जो भी होगी वो आपको रख लेनी है। जैसे ये इमेज है, सिंपली अपलोड कर देना इसको। तो देखिए हमारी इमेज अपलोड हो रही है, ये इमेज आ गई हमारी। आपको सिंपली इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना है, क्रॉप एंड सेव। तो ये देखिए ये हमारी इमेज आ गई और ये हमारी मेन टैगलाइन आएगी। देन आपको नीचे clear cut call to action लिखना है। यहाँ पर देखिए मैंने क्लियर कट शॉर्ट डिस्क्रिप्शन लिखा है, जैसे देखिए discover what kind of ways are perfect for you to losing weight naturally, take this short quiz to learn how. तो ये हमारा मेन जो लैंडिंग पेज है हमारी क्विज का, जब भी कोई यूजर आएगा जो वो पहले यहाँ पर ही आएगा। तो ये हमारा बन चुका है। तो अब आपको क्या करना है, ये देखिए ये कवर पर था, ये हमारा कवर बन चुका है। देन यहाँ पर नीचे क्वेश्चंस है, आप क्वेश्चन पर क्लिक करोगे तो ये देखिए ये सभी जो उस प्रीवियस क्विज थी जो हमारी योगा से रिलेटेड क्विज थी उसके आए हुए हैं। आपको सिंपली इन सभी को डिलीट कर देना है। मैं जल्दी से कर देता हूँ, मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो ये देखिए ये सभी क्वेश्चंस हमारे डिलीट हो चुके हैं। हमको सिंपली यहाँ पर ऐड न्यू क्वेश्चन पर क्लिक करना है तो ये क्वेश्चन आ जाएगा। देन हमको सिंपली हमारी क्विज पर चलना है जो हमने की हुई है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, why do you want to diet. तो सिंपली इसको कॉपी कर लेते हैं हम और इसको यहाँ पर क्वेश्चन में पेस्ट कर देते हैं। Then because I am fat, because I am not dieting. तो हमने हमारे यहाँ पर फोर ऑप्शंस है, तो उसके लिए आपको सिंपली आंसर ए है यहाँ पर सिंपली इसको कॉपी करना है बिकॉज आई एम फैट और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। देन फिर से आना है because I am not dieting. तो ऐसे ही करके आपको सभी यहाँ पर पेस्ट कर लेने ऐड आंसर। तो ये हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन का पेज है, मतलब कि जो हमारी मेन क्विज के लैंडिंग पेज के बाद जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आएगा किसी भी यूजर को, तो वो ये शो होगा। देन इसमें आपको कुछ भी और अलग करने की जरूरत नहीं है। देन आपको सिंपली ऐड न्यू क्वेश्चन पर क्लिक कर देना है। देन फिर से इंटरफेस निकल आएगा। देन नीचे देखिए do you like eating junk food, तो ये कीटो को प्रमोट करने के लिए बेस्ट है। अगर आप कीटो डाइट को प्रमोट कर रहे हैं तो ये वाली क्विज जो है ये उसके लिए बेस्ट है। यहाँ पर प्रीमेड क्वेश्चंस भी है, तो सिंपली ये रहा जंक फूड्स, हमको इसमें क्वेश्चन में डाल देना है। देन ये जो इमेज है आप चाहे तो इसको सेव इमेज करके यहाँ पर पेस्ट भी कर सकते हैं, शो क्वेश्चन इमेज यहाँ पर क्लिक करके अपलोड करके यहाँ पर आप उस इमेज को अपलोड कर सकते हैं। ये रही इमेज और अपलोड। तो ये देखिए ये हमारी इमेज आ चुकी है। ये थोड़ी लो क्वालिटी की है, आप अच्छे से गूगल इमेजेस डाउनलोड करना, मैं तो आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। देन नीचे आंसर्स आ जाएंगे। अगर आपको आंसर भी इमेजेस वाले चाहिए तो आपको जैसे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये था, जैसे ये इमेजेस वाला आंसर है तो वो आप कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर है यूज़ इमेज आंसर, आपको इसको क्लिक करना है। देन ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो आपको सिंपली आंसर में यस, यहाँ पर यस डाल देना है, देन नो, यहाँ पर नो डाल देना है, ये आ गया नो। और इमेजेस आपको गूगल से इजीली मिल जाएंगे, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। मैंने येस नो वाली इमेज डाउनलोड कर रखी है, जैसे ये रही येस अपलोड। तो ऐसे ही मैं नो वाली भी अपलोड कर लेता हूँ। तो ये देखिए ये इमेजेस आ गई। आप चाहें तो इनको भी इजीली कर सकते हैं, नो I don't know. आपको गूगल से इमेजेस मिल जाएंगी। आप जहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी को रख सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। मैं आपको और नहीं कर और नहीं बनाकर दिखाऊंगा, उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। आपको ब्रीफ आइडिया तो आइडिया तो मिल गया होगा यहाँ से कि आपको कैसे क्या करना है। देन ये हमारे दो क्वेश्चन हो गए। देन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन सेक्शन में भी हमारे दो क्वेश्चन शो हो रहे हैं। तो अब हमको सिंपली रिजल्ट चाहिए, तो उसके लिए आपको रिजल्ट पेज पर जाना है। तो ये वो रिजल्ट है जो हमारी योगा के पेज का था, जो पहले ही था। आप चाहे तो इसको भी इजीली एडिट कर सकते हैं। जैसे देखिए उसने भी गिफ इमेजेस लगाई हुई हैं और एक फुल फ्लेज ब्लॉग की तरह बनाया हुआ है उसने। आप चाहे तो ऐसे भी रख सकते हैं, अगर आपको ऐसे नहीं रखना तो सिंपली इसको डिलीट कीजिए, इसको डिलीट कीजिए। ये सभी प्रीमेड आंसर्स है, रिजल्ट्स है जो उसने दिए हुए हैं। अगर आप पेड सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उस पर आप पर्टिकुलर क्वेश्चन पर एक डिफरेंट रिजल्ट रख सकते हैं। तो ये भी इसकी बेस्ट बात है, बट वो पेड में है, फ्री में आपको नहीं मिलेगा। तो इसको भी डिलीट कर देते हैं। Then add, add new result पर आपको क्लिक करना है, तो ये रिज़ल्ट आ जाएगा सिंपली। तो आपको अगर इमेज लगानी है तो यहाँ पर आप इमेज लगाइए, अदरवाइज़ नहीं लगाइए। तो सिंपली इमेज को हाइड करने के लिए यही देखिए, तो यहाँ पर अपना कॉल टू एक्शन दीजिए। तो जैसे ये मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए एक कॉल टू एक्शन लिखा है, ऐसे ही सिंपल सा। अगर आपको इसको इफेक्टिव वे से करना है तो यहाँ पर एक अच्छा सा कॉल टू एक्शन लगाना। देन अगर आपको और भी डिस्क्रिप्शन लिखना, लाइक जैसे उस उन्होंने एक ब्लॉग की तरह बनाया था, तो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं और यहाँ से आप इमेज अपलोड कर सकते हैं ईजिली। बट मैं नहीं लिखूंगा, आप चाहें तो लिख सकते हैं। तो आप तो आपको जो आपका यूआरएल होगा, मतलब जो आपका एफिलिएट लिंक होगा, वो आपको यहाँ पर देना है। सिंपली यहाँ पर आपको एक clear cut call to action दे देना है। जैसे मैं लिखता हूँ।
ये मैंने कॉल टू एक्शन दे दिया, watch free presentation to know more, और आपका जो एफिलिएट लिंक होगा वो आपको यहाँ पर यूआरएल में जाकर देना है। जैसे यहाँ पर आ गया, जैसे यहाँ पर देखिए ये आ गया गूगल डॉट कॉम, इसको मैं सेव करता हूँ। तो ये हमारी फुल फ्लेज क्विज बन चुकी है। ये मैंने आपको दिखाने के लिए बनाई है, आप इसको और भी अच्छा कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर बनाई है। आपको थोड़ा टाइम देना होगा तभी ये अच्छी बनेगी। देन अब आपको एक और स्टेप करना है, वो क्या है, जो ये सोशल सेटिंग्स है आपको सिंपली इसको ऑफ कर देना है और यहाँ पर जाकर इसको सेव सेटिंग्स कर देना है। तो ये देखिए हमारा जो सोशल सेटिंग्स थी वो भी सेव हो चुकी है। देन लीड जनरेशन नहीं होगी, आप ऐसे करेंगे तो ये सब्सक्रिप्शन मांगेगा, तो हमको ये नहीं करना, आपको सिंपली अब पब्लिश पर क्लिक करना है। देन ये ऐसा इंटरफेस आएगा आपके सामने, आपको सिंपली पब्लिश एज इज़ पर क्लिक करना है, अपग्रेड नहीं करना आपको। देन ये देखिए ये हमारी क्विज़ बन चुकी है। जैसे मैं कॉपी लिंक करके इसको पेस्ट करता हूँ यहाँ पर, कंट्रोल वी. बस इसमें आपको एक ध्यान रखना है, आपका जो यूआरएल आएगा वो ये वाला आएगा। आपका, आप अपना कोई पर्सनल यूआरएल नहीं दे सकते, जैसे आपको और, और साइट्स में ऑप्शन मिलती है अपना यूआरएल देने की, तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। अगर आपको इसको Pinterest, Instagram या फेसबुक पर यूज़ करना है तो उसके लिए आपको इसका लिंक शॉर्टन करना होगा बिटली के थ्रू, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं है। देन ये देखिए ये हमारा मेन landing page आ चुका है उसका जो हमने बनाया था। देन टेक द क्विज पर करता हूँ तो ये मुझे रीडायरेक्ट कर देगा जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन रखा था हमारा। तो मैं इसको किसी पर भी क्लिक करता हूँ। देन यहाँ पर देखिए इसने हमें थर्ड क्वेश्चन पर रीडायरेक्ट कर दिया। जैसे हमने यहाँ पर इमेज भी लगाई थी और येस और नो भी रखा था, तो मैं सिंपली येस करता हूँ। देन ये देखिए जो हमने सी टी ए दिया होता कॉल टू एक्शन, मैंने सिंपली ऐसा ही ऐसा ही लिखा था। आप इसको अच्छे से बना सकते हैं। ये आपका रिजल्ट पेज है, बिकॉज इसकी इन्फॉर्मेशन पढ़कर ही जो बंदा होगा वो रीडायरेक्ट होगा हमारे एफिलिएट सेल्स पेज पर। और मैंने यहाँ पर गूगल का लिंक दिया था, तो मैं जैसे यहाँ पर क्लिक करूँगा तो मैं रीडायरेक्ट हो जाऊँगा गूगल पर। तो ये इतना सिंपल सा मेथड है, आप ऐसे करके अपनी क्विजेस बना सकते हैं इजीली और इफेक्टिवली और अपने एफिलिएट प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर सकते हैं। तो आई एम श्योर आपको इसके बारे में और कोई वीडियो नहीं मिलेगी, बिकॉज कोई भी बंदा फ्री में तो इसके बारे में बता ही नहीं रहा है। अगर कोई बता रहा होगा तो वो कोर्सेज में बता रहा है। तो गाइज प्लीज़ गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मैं ऐसी और अमेजिंग अमेजिंग वैल्यूएबल कंटेंट आपके लिए लाता रहूँगा। तो गाइज बस यही था आज की वीडियो के लिए। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.